दोस्तों, मौसम को देखते हुए आज मैंने दाल बड़ा बना रही थी, क्योंकि सब्जियों में मुझे कोई स्वाद नहीं लग रहा था और उसीलिए मैं सोची आज चलो दाल बड़ा की सब्ज़ी बनाती हूँ। लगे हाथ तो चाय बना के पहले तो कुछ स्नैक्स खा लिया, फिर सब्ज़ी <laughs> बनाई। तो चलो दोनों रेसिपी आपके साथ आज शेयर करती हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने आधा कप चने की दाल लिया है, जिसको अच्छे से धोने के बाद दो घंटे के लिए भिगो दिया था। और अभी आप देख सकते हैं दाल अच्छे से फूल गई है, नाखून से तोड़ने से टूट भी रही है। तो इस दाल को अभी हम पीस लेंगे। तो मैं मिक्सी जार में बिना पानी डाले पहले हम दाल को छान के डाल देंगे, लेकिन जो भिगोया हुआ पानी है उसको नहीं फेंकेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा, तीन से चार कलियाँ लहसुन, आधा इंच टुकड़ा अदरक और दो हरी मिर्च डाल के वही दाल का पानी में से एक चम्मच डाल के इसको हमें पेस्ट बना लेना है। जब आप दाल का पेस्ट बनाएंगे, ये दाल जैसे छिटक के थोड़ा सा ऐसे ऊपर को हो जाता है। ये जो साबुत दाल है इसको आप दोबारा मत पीसिए, इसको पीसी हुई दाल के साथ हम मिला लेंगे, जिसमें क्या होगा हमारी दाल बड़ा में एक क्रिस्पी टेक्सचर आएगा। अभी इसको हमें एक बर्तन में निकाल लेना है। स्वादानुसार नमक, हल्दी और उसमें थोड़ा सा बारीक कटा प्याज डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे लगभग एक छोटा मध्यम आकार का प्याज को बारीक काट के डाल दिया। दो बड़े चम्मच हम इसमें बेसन डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा धनिया पत्ता। आप यहाँ पे कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। छोटा सा बर्तन हो गया, उसीलिए मैं बड़े बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ मिक्स करने के लिए। अभी इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमारी दाल बड़ा तैयार है तलने के लिए। तो चलिए, तेल लगे है तो वहाँ पे चढ़ा दिया था, गर्म हो गया है। आप हाथ में भी ऐसे छोटे छोटे बॉल्स डाल सकते हैं, मैं स्पून से डाल रही हूँ। इसको बस दोस्तों थोड़ा सा चारों ओर से क्रिस्पी होने तक इसको हमें फ्राई कर लेना है। फ्लेम आपका मीडियम टू लो रहेगा और दाल बड़ा को आप जैसे ही मीडियम टू लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकाएंगे ना, क्या होगा, अंदर से तो सॉफ्ट रहेगा, ऊपर से बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो उधर लगे हाथ तो आप देख सकते हैं मैं दूध डाल रही हूँ दूसरे फ्लेम पे और चाय भी चढ़ा दिया है। बहुत मन किया, दिन का बारह बज रहा था, मैं जानती हूँ चाय पीने का टाइम नहीं है वो, लेकिन क्या करूँ, ये दाल बड़ा को देख के ना बड़ा मन किया कि एक कप चाय तो बना ही लेती हूँ, चाहे वो आधी कप हो जाएगी खोल के, और मैं ये दाल बड़ा दो दो दाल बड़ा के साथ ही खा लूँगी। मन ऐसा करता है ना दोस्तों, अब क्या करें। तो लगे हाथ तो अदरक डाल के मेरी ये चाय भी तैयार हो गई है। तो मैं एक काम करती हूँ, थोड़ा सा दाल बड़ा ले चलती हूँ, थोड़ा सा मिर्ची भी फ्राई मैंने कर लिया था जानबूझ के कि ऐसे ही खाऊंगी करके। तो मेरा बेटा और मैं थोड़ा सा दाल बड़ा चाय के साथ एंजॉय करते हैं और थोड़ा सा बचा के रख लूँगी क्योंकि आपको सब्जी भी दिखाना है और मुझे बनाना भी है। तो दोस्तों चलिए कड़क सी चाय के साथ इस दाल बड़ा को एंजॉय करते हैं पहले। सच्ची में टाइम का पता नहीं, लेकिन मज़ा बहुत आया। अभी हम सब्जी बना लेंगे, थोड़ा सा तो खा लिया, थोड़ा बचा है।
तो तेल गरम करके हम यहाँ पे तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, बड़ी इलायची, जीरा और हींग का तड़का लगाएंगे। जब तड़का लग जाए तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे दो मध्यम आकार का प्याज लिया है जिसको बारीकी से काट लिया था, उसको डाल के उसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई होते होते एक मसाला पेस्ट तैयार करेंगे, जिसके लिए एक टमाटर, चार कलियाँ लहसुन और आधा इंच टुकड़ा अदरक लिया है। मैंने सेम मिक्सिंग जार यूज किया है और पानी मैंने जो भिगोया हुआ दाल पानी था उसको डाला है। अभी मसाला पेस्ट हमारा तैयार हो गया है और उधर प्याज भी हमारा भुन के तैयार हो गया है। ये देखिए दोस्तों, प्याज बस हमें ऐसे थोड़ा सा ब्राउन कलर कर लेना है। इसमें अभी हम जो अदरक, लहसुन और टमाटर का पेस्ट था उसको डाल देंगे। मिक्सी जार को धो के भी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हमें मसाले डालना है। तो मसाले में हमें यहाँ पे हल्दी और धनिया पाउडर, उसके साथ गरम मसाला पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डालना है। डाल के जो बेसिक मसाले होते हैं वही डाला है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं डाला है। मसाले को हमें अच्छे से भूनना है, चार से पाँच मिनट के लिए चलाते हुए अच्छे से भूनना है। तो अभी देखिए मसाला भून गया है। मैं यहाँ पे आलू डाल रही हूँ। बहुत लोग आलू पसंद नहीं करते हैं, मैं यहाँ पे उबली हुई आलू डाल रही हूँ। मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के आलू को पकाएंगे, ताकि क्या होगा ना, मसाले का फ्लेवर और नमक आलू में आ जाए। तो मैं यहाँ पे सब्जी के अकॉर्डिंग नमक डाली हूँ, लेकिन ध्यान से डालिए क्योंकि दाल बड़ा में हमने ऑलरेडी नमक डाला हुआ है। तो अभी इसको हमें पाँच मिनट पकाने के बाद मैं यहाँ पे ढाई कप पानी डाल रही हूँ दोस्तों। आप बोलेंगे इतना ज़्यादा पानी क्यों? क्योंकि जो दाल बड़ा है वो ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लेगा और लास्ट में देखिएगा ग्रेवी जब हल्का हल्का ठंडा होने लगेगा ना, तब आपका ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो जाएगी। बस इसको हमें तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे उबालना है। अब देखिए कितना तेज़ी से उबल रहा है। इस जगह पे जो बची हुई दाल बड़ी दाल बड़ा था, मतलब हम लोगों ने कुछ स्नैक्स के अकॉर्डिंग खा लिया ना, उसीलिए तो जो बची हुई दाल बड़ा था उसको डाल देंगे। फ्लेम को पूरा लो कर देंगे और ढक्कन लगा के पाँच से सात मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। और अभी आप देख सकते हैं दाल बड़ा कितना अच्छा फूल गया है। ग्रेवी हल्की सी पतली है, लेकिन ये ग्रेवी जितनी जितनी सब्जी ठंडी होगी उतनी उतनी गाढ़ी होती जाएगी। ऊपर से हरा धनिया डालिए, गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कीजिए। दोस्तों यकीन मानिए, ये सब्जी जब आपको सब्जी खाने को मन ना करे, इसको बना के देखिए, आप भी बोलेंगे बहुत अच्छा था। तो मिलती हूँ नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक बाय बाय।